Welcome guys, तो इस वीडियो में हम basically देखने वाले हैं, किस तरीके से stock market में आप किस approach के साथ start कर सकते हो investing Stock market में अगर आप देखने जाओगी तो बहुत सारा data available है YouTube पे, various platforms पे, बहुत सारी आपको e-books मिल जाएगी, बहुत सारे courses मिल जाएगे तो किस तरीके से आप इस चीज में सिर्फ निकल सकते हो, क्योंकि इतने सारे data में से आपको चीज सर्फ इतनी सी information तो वो मैं कोशिश करूँगा कि आपको इस free वाले course में, जो कि मैं YouTube पे डालने वाला हूँ, step by step approach उसके अंदर आपको दे सको कि किस तरीके से आपको stock trading स्टार्ट करने चीए, किस तरीके से कम capital से आप चीजों को start कर सकते हो और अपनी journey चालू कर सकते हो, investing के अंदर शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको करने क्या है, stock market में आप जाओगे तो आपको free वाली ebook मिल जाएगी एक आपको बहुत सरी लोग 199 चार्ट वाली, canonistic वाली book दे रहा होगा, कि यह वाला chart और ऐसा करके उपर चला जाएगा जाख वाली बात नहीं है और market में किस तरीके से risk reward देखना है आपको, यह सारी चीज़े हम इस course में सीखने की पोशिश करेंगे सबसे पहले हम देखते हैं कि एक बहुत ही common question है, जो मेरे को लोग बार बार पूछते हैं जब भी मैं live trading करता हूँ, सर मैं कितने रुपे से start करता हूँ और दूसर डाउट क्या रहता है, कि सर मुझे पहले कितना loss होने वाला है, भाई आपको कुछ भी loss क्यों होगा अगर आप चीजे सीख के करो गया, तो मेरा answer है कि आपको ट्रेडिंग सीखने के लिए 0 रुपे चाहिए, वो कैसे चलो देखते हैं, तो आप में से ज़्यादा तर ट्रेडर्स के साथ क्या होता है, कि वो जाते हैं Instagram पे या YouTube शॉट्स तो वहाँ उनको दिखता है कि कोई बंदा ह उसके टेबल पर उसने क्लिक किया, बहुत सारे पैसे आके गिर के टेबल पर, किसी ने अपना screenshot दिखा दिया, कि भाई मैंने 10 लाग रुपे कमाया है, मैंने 1 लाग रुपे कमाया है, या फिर किसी ने अपनी Lamborghini नहीं दिखा दी, या कोई बड़ी Mustang वाली गाड़ी दिखा कि आप लोग ही start करते हो, तो आप problem क्या होती है, कि आप चीजों को सीखते नहीं हो, आप सीधे पैसे लेते हो और stock market में jump कर देते हो, आपका loss होगा, कि stock market में बिना सीखे loss होना पक्का है, फिर आप क्या सोचोगे, सर पकड़ीगे कि या ठीक है, मेरा बहुत बड़ा loss हो ग पर आपको करना क्या हो, आप paper trading देखके सब को लगता है कि चलो ठीक है, paper trading में profit हो जाएगा, पर जब real market में जाओगा, तो मेरा पका loss होगा, ऐसा क्यों होता है, क्योंकि आपको जो paper trading में पैसा मिला है, आप उसको पैसे जैसे considering नहीं कर रहे हो, तो paper trading कहां की, आपको अपन और comments का aim रखने वाले हैं 500, अपने दोस्तों के साथ share कर दो, फिर मिलते हैं next video के अंदर,